जब एक कुत्ते ने मारी 51 साल के इंसान को गोली अमेरिका में एक 51 साल के व्यक्ति को उसके ही कुत्ते ने गोली मार्च दी जी हाँ आपने सही पढ़ा है अमेरिका के आयोवा शहर से ऐसा अजीब औरी मामला सामने आया है यहाँ पर एक आदमी को अपने ही पालतू कुत्ते के साथ खेलना महंगा पढ़ा गया उस व्यक्ती ने इमर्जेंसी नमबर 911 डायल करके कहा कि उसे कुत्ते ने गोली मांस दी है फोट ब्रिज के रहने वाले रिचर्ड रे में अपने क्रॉस ब्रीड कुत्ते बालेव को अपनी गोदी में कूद ना सीखा रहे थे इसी दोरान उनके कुत्ते ने उनकी पिस्टल की सिफ्टी के खोल दी ऐसे में जब कुत्ते ने दुबारा से गोधी में आने के लिए छलांग लगाई तो कुत्ते की पैर की उंगलियों में पिस्टल का चगर फस गया और गोली चल गई जिसके बाद रिचर्ड ने इमर्जेंसी सर्विस पर कॉल करके कहा कि उनके कुत्ते ने उनको गोली मार्च दी है रिचर्ड ने बताया कि गोली उनके पैर में लगी पर अच्छी बात यह रही कि गोली से ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा है वही सिटी पुलीस चीप रोजर पोर्टर का कहना है कि कुत्ते द्वारा गोली मारने की यह पहली घटना है ऐसी घटना उन्होंने पहले कभी नहीं सुनी है